Hello everyone, देखे इस वीडियो में हम evaluate करेंगे limit x 10 to 0 x into cos x minus log x log 1 plus x by x square यहाँ पर अगर मैं x को 0 से approach करूँ तो देखे क्या बना है हमारे पास 0 into cos 0 or minus log 1 plus 0 by 0 cos 0 की value 1 होती है लेकिन यहाँ पर 0 multiply में है तो 0 और log 1 की भी value क्या होती है 0 तो हमारे पास यहां पर 0 by 0 पॉम बर्ण रही है तो देखिए इसे हम कैसे evaluate करेंगे यहां पर मैं L hospital rule यूज़ हूँगा ओके by L hospital rule यह rule क्या कहता है अगर हमें limit do limit extend to a fx by zx ओके और हम इस पर limit evaluate करें तो हमें form मिले 0 by 0 infinity by infinity ओके यह form बन रही हो तो हम इस function को fx by zx है इसको ऐसे लिख सकते है limit extend to a f dash x dash का मतलब differentiate with respect to x अलग और g dash x ओके हम fx का और g x का अलग अलग डिफ्रेंचेट कर उनकी value रख सकते हैं वहाँ पर और फिर उस पर हम limit apply कर सकते हैं ओके तो यह हमारा l hospital rule है यहाँ पर अभी हम apply करेंगे तो देखिए limit x 10 to 0 d upon dx x cos x minus log 1 plus x by x square d upon dx ओके अलग अलग differentiate करना है ना तो लिमिट x 10 to 0 इसका x into cos x का differentiate करेंगे तो u into भी लग जाएगा यहाँ पर देखिए x x as it is cos x का differentiate minus sin x और फिर x का differentiate क्या होगा 1 or cos x as it is ok minus यहाँ पर log है तो log का differentiate क्या होगा 1 upon 1 plus x ok उपर वारे का हमने differentiate कर दिया इस पर का नीचे वारे का करेंगे तो x square है यहाँ पर इसका differentiate क्या होगा 2x ok अभी हम x को 0 से approach करवाएंगे तो हमें क्या value मिल यह देखिए यहाँ पर तो x है यह 0 हो जाएगा और यहाँ पर cos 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 0 की क्या value होती है 1 तो मैं यहाँ पर आपको दिखाई देता हूं यहाँ पर 0 हो जाएगा x into sin 00 और प्लस यहाँ पर cos 0 की क्या value होगी 1 और यहाँ पर minus 1 upon यहाँ पर 0 रखेंगे तो यह 1 1 minus 1 0 और नीचे यहाँ पर x है तो यहाँ पर भी हमारे पास क्या होगा 0 तो अभी भी हमारे पास 0 by 0 पर नहीं है तो मैं again एल होस्पिटल रूल यूज करूंगा इस फंक्शन के पर को कि अगें यूज एल होस्पिटल कि अनुज ओक देखें लिमिट को एक्स टैन्ट जीरो अभी हम डिफरेंसेट कर देगें देखेंगे तो देखेंगें लिमिट एक्स एक्स साइन एक्स और प्लस कोस एक्स और माइलनस यहां पर क्या है बन वाइ एक्स के ओके और इसके डिवाइड में क्या है यहां पर क्या है टू एक्स दिएप पॉण डी एक्स है कि कर दो लिमिट एक्स टैन टूज जीरो कि देखे है घ्स एक्स का डिफरेंशेट करेंगे तो और फिर ब想ुपग कुषेans minus x का differentiate करेंगे तो minus 1 होगा और sin x as it is देखें minus x as it is cos x का sin x का differentiate cos x और फिर minus x का differentiate minus 1 और sin x as it is plus cos x का differentiate करेंगे तो minus sin x minus sin x और minus यहाँ पर इसका करेंगे तो यह क्या हो जाएगा 1 upon 1 plus x का square और यहाँ पर minus 1 हो जाएगा और 2 x का करेंगे तो कितना बचेगा 2 x का 1 हो जाएगा 2 cos x अभी देखें यह minus sin x है और यह भी minus sin x है तो इनको अभी हमें evaluate करने की ज़रूरत ही नहीं है अभी हम सीधा x को 0 से अप्रोच करवा देते हैं इस पटल में जहाँ जहाँ पर x है वहाँ वहाँ पर 0 रख देते हैं देखें जीरो माइनस जीरो इंटू कोस जीरो और माइनस यहाँ पर क्या है ये भी ये भी 0 ये भी 0 और यह यहां पर क्या बच रहा है वन अपॉन वन है तो वन तो हमें क्या मिला 1 by 2 तो यह लिमिट हमारी किस के एक्वल है वन बाइ टू की थैंक यू गाइज अगर वीडियो अच्छी लगयो तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेर जरूर कीजिए अगर आप चैनल पर नहीं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए